Hello everyone, welcome back to our YouTube channel agriculture and GK. आज की इस वीडियो सीरीज़ में हम बात करने जा रहे हैं APPSC sericulture officer solve paper के बारे में। तो आप सभी हमारी इस वीडियो सीरीज़ के
एंड तक ज़रूर बने रहें। हम sericulture Officer एग्ज़ाम के पेपर को बात करेंगे, पेपर में बात करेंगे। तो एक बात और हम बता दें, हमारे agriculture and GK चैनल ने F double S A I exam के लिए कंप्लीट कोर्स लेके आया है, जिसमें आपको F double S A I C F S O technical officer, F double S A I assistant, F double S A I director manager post के एग्ज़ाम्स की तैयारी को कंडक्ट करा रहे हैं। यदि आप इस एग्ज़ाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं और यदि आप इस कोर्स को परचेस करना चाह रहे हैं तो आप इस कोर्स को हमारे agriculture and GK चैनल से परचेस कर सकते हैं। आपको इसे परचेस करने के लिए हमारे Android application agriculture and GK में जाकर इस कोर्स को एक्सेस कर सकते हैं। इसके अलावा आपको इस कोर्स में फुल स्टडी मटेरियल की ई बुक्स दी जाएंगी जो कि डाउनलोडेबल और प्रिंटेबल रहेंगी। टेस्ट सीरीज़ आपको अवेलेबल कराई जाएगी। कोर्स की जो वैलिडिटी है वो आप, आपके एग्ज़ाम तक वैलिड रहेगी। प्लस आपको डिस्कशन ग्रुप में भी ज्वाइन किया जाएगा। यदि आप F double S A I के कोर्स की क्लासेस को देखना चाहते हैं, इसकी क्लासेस को देखना चाहते हैं, तो आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दी गई है, आप वहां से भी इस कोर्स की, इस एग्ज़ाम की क्लासेस को देख सकते हैं। इसके अलावा यदि आप I B P S A F O के मेंस कोर्स को परचेस करना चाह रहे हैं तो आप इस कोर्स को हमारे Android application agriculture and GK से परचेस कर सकते हैं। इसमें आपको एग्रीकल्चर के कंप्लीट नोट्स प्रोवाइड किए जाएंगे, पीडीएफ ई बुक्स रहेंगी, करंट अफेयर्स की बुक्स आपको दी जाएगी, 50 plus long length full length test आपको अवेलेबल कराया जाएगा। प्लस आपको व्हाट्सएप के डिस्कशन ग्रुप में भी ऐड किया जाएगा और इंटरव्यू की गाइडेंस भी रहेगी। इस कोर्स की जो फीस है वो 599 रुपीज़ है और इसकी जो वैलिडिटी है वो कोर्स के एग्ज़ाम तक की वैलिडिटी होगी। तो आप चाहें तो इस कोर्स को हमारे एंड्रॉयड एप्लीकेशन में जाके परचेस कर सकते हैं। चलिए तो हम आज की इस वीडियो सीरीज़ को स्टार्ट करते हैं। तो sericulture जो हमारा स्टार्ट करते हैं, ठीक है। तो इन द फर्स्ट जो क्वेश्चन है आपका, status of Andhra Pradesh silk production in India. तो इंडिया में जो सिल्क प्रोडक्शन की बात करें कि आंध्र प्रदेश का क्या स्टेटस है, तो वो इन सेकेंड पोजीशन में है, ठीक है। अब sericulture is the study of silk worm is called sericulture, है ना, sericulture कहते हैं हम इसे। ओके, then next question जो है, commercially grown silk of Andhra Pradesh are. तो जो आंध्र प्रदेश में तो हम ये जो पेपर है A P A P S C का हम पढ़ कर रहे हैं सॉल्व, तो इसमें आंध्र प्रदेश से ही रिलेटेड क्वेश्चंस पूछे गए हैं। तो वही बता रहे commercially grown silk of Andhra Pradesh are, Andhra Pradesh में जो सिल्क की ग्रो किया जाता है वो कौन कौन सा है, मलबरी और टसार, ठीक है। नेक्स्ट है A P S S R D I a pioneer silk sericulture institute of Andhra Pradesh is in. ये जो A P S S R D I sericulture का इंस्टीट्यूट आंध्र प्रदेश में है वो कहाँ पे है, हिंदूपुर में है। फिर Rayalaseema contributes for about 90% of silk production of Andhra Pradesh. जो रायलसीमा है आंध्र प्रदेश का कोई डिस्ट्रिक्ट है रायलसीमा, वहाँ पे कितना है 90% सिल्क प्रोडक्शन किया जाता है। Silk production in India is expected by to be self reliant by 2022 तक हो जाएगा। Next employment potential of Indian silk industry is, जो एम्प्लॉयमेंट पोटेंशियल है इंडियन सिल्क इंडस्ट्री की वो है 85 लाख। नेक्स्ट है central silk institute for muga and eri research is located. जो मूगा है ना उसका सेंट्रल सिल्क इंस्टीट्यूट कहाँ पे है, लदौईगढ़ असम में। तो हम बात करें जो मूंगा है, मूंगा की मोनोपोली हमारे इंडिया में पाई जाती है, ठीक है। मोनोपोली मतलब कि ये हमारे इंडिया में ही प्रोड्यूस किया जाता है और ये जो सबसे ज़्यादा कहाँ किया जाता है, आसाम में इसकी मोनोपोली है, आप बोल सकते हो ऐसे। Silk gained entry to India through Tibet से सिल्क गेंट की एंट्री हुई है, ठीक है। और नेक्स्ट है major consumer of silk in the world is, जो मेजर कंज्यूमर सबसे ज़्यादा जो सिल्क का कंज्यूमर होता है वो हमारे इंडिया में होता है। देखा होगा बहुत ज़्यादा सिल्क की साड़ियाँ पहनती हैं यहाँ की वुमेन्स ना, तो ये सबसे ज़्यादा कंज्यूमर सिल्क का वर्ल्ड में इंडिया में होता है। नेक्स्ट है mulberry variety recommended for shade condition is, जो मलबरी की कौन सी वैरायटी है जो सेड कंडीशन में रिकमेंडेड की जाती है वो है सहाना। अब इस कल्टीवेशन ऑफ मलबरी, मलबरी भी एक प्रकार का सिल्क है, लेकिन यदि हम सिर्फ मलबरी का कल्टीवेशन करते हैं तो उसे हम लोग मोरी कल्चर कह देते हैं। क्या बोल देंगे, मोरी कल्चर। अब बात करें इसी से रिलेटेड क्वेश्चन आया है तो वो है bio fertiliser that fixes nitrogen in mulberry. अब इनमें से कौन सा बायो फर्टिलाइजर है जो कि नाइट्रोजन को फिक्स करता है, ठीक है, मलबरी में, वो है एजोटोबैक्टर। मलबरी इन्फ्लोरेसेंस, इसका जो इन्फ्लोरेसेंस होता है उसे हम कैटकिन बोलते हैं। अब मलबरी का ही हम इस पे कल्टीवेशन पढ़ रहे हैं, आप इसको ध्यान रखिएगा। तो यहाँ पे हम उसी से रिलेटेड क्वेश्चंस को कर रहे हैं। तो मोस्ट सुटेबल जो सॉइल टाइप है मलबरी की, उसके लिए हम लोग रेड लोमी सॉइल का हम यूज़ करते हैं। मलबरी प्लांट जो है वो कैसा है, हाई क्रॉस पॉलिनेटेड है। तो ये क्रॉस पॉलिनेशन तो आपको पता है, तो हाईली क्रॉस पॉलिनेटेड क्रॉप है या mulberry plant highly cross pollinated है। Monophagous of nature of mulberry leaf is due to the biting factor morin के कारण इसका जो है। बेसिकली बेसिकली मलबरी is क्या है, एक मलबरी क्या है, एक ट्री है। क्या है ये, ट्री है। पेरिनियल नेचर्ड मलबरी प्लांट है, जो पेरिनियल नेचर है, पेरिनियल मतलब जो बहुवर्षीय होते हैं, है ना। तो मलबरी का प्लांट जो होता है वो कैसे सिस्टम होता है, उसमें टैप रूट सिस्टम होते हैं।
नेक्स्ट है farm yard manure recommended per hectare of mulberry per year. यदि हमें एक साल में मलबरी का कल्टीवेशन कर रहे हैं एक हेक्टेयर में, तो उसके लिए एफ बाय एम जो रिक्वायर है वो है ट्वेंटी टन्स पर हेक्टेयर है, ठीक है, आप ऐसे भी बोल सकते हैं। Papaya mealybug menace in, uh, mulberry can be manage by release of predator. अब हमें पपाया मिलीबग मिनेक को हमको मलबरी में हमें क्या करना है, मैनेज करना है, तो इसके लिए कौन सा प्रीडेटर यूज़ करते हैं, वो करते हैं एसेरेफेगस पपाई। नेक्स्ट है release of bio agent recommended for management of leaf roller in mulberry. तो बायो एजेंट का जो रिलीज करते हैं वो रिकमेंडेड किए जाते हैं लीफ रोलर मलबरी में, वो है ट्राइकोग्रामा, काइलोनिस, ठीक है। Mulberry variety recommended for mildew resistant. इनमें से जो मलबरी की वैरायटी जो रिकमेंडेड की जाती है मिल्ड्यू रेजिस्टेंट के लिए वो है M R two. Next है insect responsible for causing tukra disease. Tukra disease जो इंसेक्ट होती है, ठीक है, इंसेक्ट कौन सा रिस्पॉन्सिबल होता है, वो है mealybug. Typical symptom, symptom of Bihar hairy caterpillar Spilosoma obliqua infestation is leaf sclerotization. इसका सिम्टम्स आपको दिखाई देने को मिलते हैं। A broad spectrum predator recommended for effective management of thrips. इनमें से जो बहुत ब्रॉड स्पेक्ट्रम प्रेडेटर का यूज़ करते हैं, रिकमेंडेड किया जाता है इफेक्टिव मैनेजमेंट थ्रिप्स के लिए, वो है क्राइसोपरला स्पीसीज। नेक्स्ट है plant based formulation of for root knot management is. तो जो प्लांट बेस्ड फॉर्मुलेशन है किसके लिए, रूट नोट मैनेजमेंट के लिए, वो है नीमा हरी। नेक्स्ट है डाइफेनिया पल्वरे, ठीक है, pulverulentilis leaf roller damage in mulberry is usually seen in. ये जो हमको लीफ रोलर जो डैमेज करता है मलबरी को, वो कहाँ पे हमें देखने को मिलता है, उसकी टॉप लीव्स में हमें इसको देखने को मिलता है। Root rot disease in mulberry. अब रूट रॉट जो डिजीज़ होती है मलबरी में वो किससे कॉज होती है, वो फंगस से होती है, फंजाई से। नेक्स्ट है recently recommended multi nutrient foliar spray for improving mulberry leaf quality by C S R T I Mysore is. तो रिकमेंडेड की जाती है मल्टी न्यूट्रिएंट फोलियर स्प्रे के लिए इम्प्रूविंग मलबरी लीफ को इम्प्रूव करते हैं क्वालिटी को, है ना। तो मैसूर में क्या रिकमेंडेड किया, पोषण, क्या है, पोषण। Management of tukra can be effectively done through release of. अब ये जो टुकरा डिजीज़ होती है ना, वो डन किस कंप्लीट किसे इफेक्टिवली कंप्लीट हो जाती है रिलीज़ करने से, वो है क्रिप्टोलेमस मॉन्ट्रोजीरी एंड साइमनस साइमनस कॉक्सीवोर, ठीक है। इसके यूज़ करने से इसके मैनेजमेंट हो जाता है किसका, टुकरा डिजीज़ का। नेक्स्ट है multivoltine hybrid developed by A P S S R D I is. तो इनमें से जो हाइब्रिड है, ठीक है, मल्टी वोल्टाइन, वो है A P M one cross करके ए पी एस एट, इसको हम बोल देंगे स्वर्णंद्रा, ठीक है।
Number of ovarioles in Bombyx mori adult are, इनमें से जो नंबर है किसके, ओवेरियोल्स के बॉम्बिक्स मोरी एडल्ट में वो कितने होते हैं, वो है 8। अब इसमें वही बोल दिया है। अब नंबर की बात आ गई तो पेयर्स के एब्डोमिनल लेग में जो लेग्स में पेयर्स होते हैं बॉम्बिक्स मोरी के वो कितने हैं, 5 पेयर हैं। सिल्क वॉर्म हैज़ कितने पेयर्स होते हैं स्पाइरिकल्स एज रेस्पिरेटरी ओपनिंग के लिए, वो होते हैं 9। अब mouth parts in silk worms are, अब इनके जो माउथ पार्ट्स होते हैं सिल्क वॉर्म के वो क्या होते हैं, हाइपोग्नेथस होते हैं। Dorsal caudal horn in silkworm body is found on dorsomedian line of eighth abdominal segment. Next है silk gland is modified from, जो सिल्क ग्लैंड है वो मॉडिफाइड हो जाती है किससे, लेबियल ग्लैंड से। Serious pest of mulberry which is commercially exploited is, इनमें से जो सीरियस पेस्ट है मलबरी का वो कॉमर्शियली क्या हो जाता है, एक्सप्लॉइटेड हो जाता है, वो है Bombyx mori. Silk worm Bombyx mori has secondary hair type of setae on its body, इनकी बॉडी में जो सेकेंडरी हेयर टाइप सीटी इनमें क्या होते हैं, प्रेजेंट होते हैं बॉडी में। Pupa of Bombyx mori is, pupa कैसे होते हैं, ऑब्टेक्ट होते हैं। In producing double hybrid F C refers to foundation cross. C S R two is popular, कैसी है, बाइवोल्टाइन ब्रीड है। नेक्स्ट है in silkworm rearing microclimate is monitored using, तो ये सिल्कवॉर्म जो रियरिंग मतलब कि सिल्कवॉर्म हम जब रियरिंग मतलब पालना, ठीक है, माइक्रो क्लाइमेट जो होते हैं मॉनिटर करते हैं किसके, थर्मोहाइग्रोमीटर के यूजिंग से हम इसको मॉनिटर करते हैं। Botanically based silkworm bed disinfectant is Ankush है। Optimum temperature relative humidity required for chalky young silkworms are, जो ऑप्टिमम टेम्परेचर है इसके लिए रिलेटिव ह्यूमिडिटी कितनी रिक्वायरमेंट होती है यंग सिल्क वॉर्म के लिए, वो है 26 से 28 डिग्री सेल्सियस और रिलेटिव ह्यूमिडिटी 85 टू 90% तक होती है यंग सिल्क वॉर्म को हमको, ठीक है। Double cocoon formation is largely due to, double cocoon formation होता है वो किसके किसके कारण से होता है, हाई डेंसिटी ऑफ माउंटिंग के कारण। Double cross hybrids have 4 parents, double cross hybrid में कितने पेरेंट्स होते हैं, वो होते हैं 4 पेरेंट्स होते हैं। Orientation of silkworm rearing house should be east west. अब हमें ओरिएंटेशन की बात करें सिल्कवॉर्म का हाउस को रियरिंग करने के लिए वो कितना होना चाहिए, ईस्ट वेस्ट होना चाहिए। नेक्स्ट है marketing of bivoltine cocoon should be done on 8th day में मार्केटिंग बाइवोल्टाइन कोकून्स की कंप्लीट होती है। Number of worms mounted on the Chandrayaan montage per square feet 40 to 50।
Egg attains pin head stage 48 hours before hatching. In silkworm rearing hatching is a photoperiodic response. जो सिल्कवॉर्म है ना, सिल्कवॉर्म रियरिंग में हैचिंग जो है वो फोटोपीरियोडिक रिस्पॉन्स है। Silkworm prefer more of dim light for its activity. Silkworm जो है वो कैसे प्रेफर करता है? डिम लाइट, थोड़ी कम लाइट, डिम लाइट को प्रेफर करता है अपनी एक्टिविटी को कंप्लीट करने के लिए। नेक्स्ट है rearing space required for bivoltine silkworm rearing. अब हमें जब बाइवोल्टाइन सिल्कवॉर्म को हमें पालना है या पालन करना है तो उसके लिए स्पेस रिक्वायर होता है 800 टू 900 स्क्वायर फीट। आपको इसमें बहुत सारे क्वेश्चन सिल्कवॉर्म से sericulture से रिलेटेड दिए गए हैं, ठीक है, आप इसको अच्छे से ध्यान से पढ़िएगा। Hormonal formulation used for uniform maturity of silkworm is Sampurna. Next है bivoltine hybrid recommended for irrigated areas of Andhra Pradesh is. इनमें से जो बाइवोल्टाइन हाइब्रिड रिकमेंडेड की जाती है इरिगेटेड एरिया, जहाँ पे इरिगेटेड एरियाज हैं आंध्र प्रदेश के, वो हैं C S R two cross C S R four. Next है in silkworm seed production basic seed means. देखो इसमें बोला है कि यदि हम सिल्कवॉर्म का प्रोडक्शन करते हैं तो इनमें सी, सीड का मतलब क्या होता है, तो सीड मतलब होता है पेरेंटल सीड, जो हम लोग पेरेंटल सीड को लेते हैं। Headquarter of national silkworm seed organisation is at, ये जो national seed, uh, silkworm seed organisation है वो कहाँ पे है, वो है बैंगलोर में। नेक्स्ट है in silkworm, uh, egg production centres natural moth emergence is allowed for. Emergence किसके लिए अलाउ करते हैं, वो मल्टीवोल्टाइन कॉकून्स के लिए। Preservation of male moth is done for, male moth के प्रिजर्वेशन को यदि कम, ठीक है, प्रिजर्वेशन करना है तो वो सेकेंड पेयरिंग के लिए होता है। Black boxing of silkworm eggs is done to achieve uniform hatching. तो जो ब्लैक बॉक्सिंग रहता है सिल्कवॉर्म का एग्स का, वो कब अचीव कर सकते हैं, यूनिफॉर्म हैचिंग में। Pairing duration of silk moth is, pairing duration जो होता है वो 3 से 4 घंटे का होता है। Quantity of loose eggs packed and its weight is, तो इनमें से जो क्वांटिटी है लूज एग्स की पैक किए जाते हैं एंड इट्स वेट जो होता है 50 D F L S and 18 grams होते हैं। नेक्स्ट है mother moth examination is done to detect. जो मदर मॉथ एग्जामिनेशन है वो कब डिटेक्ट किया जाता है, पेब्रिन से। Silkworm seed technology laboratory S S T L under, uh, C S B is located in, ये कहाँ पे लोकेटेड है, वो है बैंगलोर में लोकेटेड है। C S R hybrids are developed under the technical guidance of J I C A Japan. ठीक है, क्या है यहाँ पे वही बता रहे हैं कि जो सी एस आर हाइब्रिड है वो डेवलप किए जाते हैं अंडर टेक्निकल गाइडेंस के, वो है J I C A Japan.
नेक्स्ट है Grasseria disease in silkworm is caused by. जो ग्रासेरिया डिजीज होती है ना सिल्कवॉर्म में, वो किससे होती है? बोरेनिला से होती है। Calcified cocoons are the symptoms of fungus. क्या है कैल्सिफाइड जो कोकून है वो किसके सिम्टम्स है? आपके फंगस के सिम्टम है। Eco friendly botanical based formulation to suppress grasseria and flacherie is Amrit. Next है flaccid condition in silkworms is due to combined infection of. जो फ्लैसिड कंडीशन है सिल्कवॉर्म में, ठीक है, वो कंबाइंड इन्फेक्शन के किससे हो जाती है? बैक्टीरिया और वायरस के कंबाइंड इन्फेक्शन से फ्लैक्सिड कंडीशन सिल्कवॉर्म में आ जाती है। ग्रीन मस्कार्डाइन डिजीज जो है वो किसके कारण से होती है? मेटाराइजम एनाई, एनिसोप्लिया के द्वारा होती है। For effective and healthy silkworm rearing disinfection per crop is recommended. जो इफेक्टिव और हेल्दी सिल्कवॉर्म को रियरिंग करने के लिए जो डिसइंफेक्शन पर क्रॉप का होता है रिकमेंडेड करते हैं टू टाइम्स। नेक्स्ट है multivoltine race resistant to disease used as female parent in Kolar gold cross breed is. तो मल्टीवोल्टाइन रेस रेजिस्टेंट जो डिजीज है वो यूज़ करते हैं किसमें? Female parent in Kolar gold cross breed में, वो क्या है? प्योर मैसूर है। In 1960 sericulture vanished in France due to pebrine. जो 1960 में sericulture वैनिश किया जाता है फ्रांस में, किसके कारण से? Pebrine. Uzi fly a major pest of silkworm. Here Uji is a name of place which where it was first noticed is in. तो जो ऊजी फ्लाई है वो बहुत बड़ा पेस्ट है किसका? सिल्क वॉर्म का। लेकिन जो ऊजी है वो यहाँ पे बोले कि किसी प्लेस का नाम है, लेकिन तो यहाँ पे ये कहाँ पे नोटिस किया गया था? वो है जापान में। In South India, South India की बात करें, ऊजी फ्लाई जो मिनेस है वो सबसे पहले कहाँ पे नोटिस हुई थी? इंडिया की बात करें साउथ इंडिया में, कर्नाटका में। ऊजी फ्लाई जो है किससे बिलोंग करती है? ये मेजर प्लेस है ऊजी फ्लाई, ठीक है, याद रखिएगा। ऊजी एक प्लेस का नाम है और ये कहाँ पे सबसे पहले नोटिस की गई थी? जापान में। और इंडिया की बात करें तो साउथ इंडिया में कर्नाटका में, और ये फैमिली बिलोंग करती है टैकिनिडी फैमिली से ये बिलोंग करती है। ऊजी फ्लाई की बात करें कि ये क्या है? ये एक रेगुलर पेस्ट है। ऊजी फ्लाई मैगोट्स अंडरगोस तीन इंस्टार्स में आ, है बोल सकते हो। निसो निसोलिंक्स थाइमस पैरासाइटिस ऊजी प्यूपा, ठीक है। Uji powder act as a, Uji powder किस में एक्ट करता है? ओबिसाइड में ये एक्ट करता है। The grayness pest on stored cocoons is Dermestes beetle. Next है unit of measure, the size of the cocoon is. तो यूनिट ऑफ मेजर जो है साइज ऑफ कोकून है number per litre. Single cocoon weight of bivoltine hybrids is, जो सिंगल कोकून वेट है बाइवोल्टाइन हाइब्रिड्स का वो है 1.8 टू 2.0 gram. Silkworm breeds of Chinese origin spin, वो सिल्क वॉर्म ब्रीड जो है वो कौन सी है? ओवल कोकून्स है। The cocoon cell ratio of multi cross voltine hybrid range जो होती है फ्रॉम 18 टू 20% तक है।
The purpose of cocoon stifling is to kill pupa, ठीक है। पर्पस जो है कोकून स्टिफलिंग का वो क्या है, किल प्यूपा, ठीक है। नेक्स्ट है the quantity of cocoons required to produce 1 kilo of raw silk is called rendita. तो इनमें जो क्वांटिटी है कोकून्स की वो क्या रिक्वायर करता है 1 किलो रॉ सिल्क को प्रोड्यूस करने के लिए, वो है rendita. The extent of fibroin in cocoon is, cocoon से जो फाइब्रोइन को एक्सट्रैक्ट करना वो 75 टू 80% है। The shape of C S R four cocoon is dumbbell, जो इसका शेप होता है वो डम्बल शेप में होता है C S R four cocoon का। Cooking of cocoon is done during silk rearing is reeling is for, तो इनमें जो कुकिंग करना कोकून्स का, ठीक है, ड्यूरिंग सिल्क रीलिंग के, के लिए किसके लिए, softening of sericin and easy unbinding के लिए। Cocoon reeling machine is used for, किसके लिए मशीन यूज करते हैं, वो है grading of cocoons by size. The floss content is more in the cocoon of pure Mysore. A R M stands for, A R M किस में स्टैंड्स करता है, ऑटोमेटिक रीलिंग मशीन, ठीक है, इसको बोल सकते हैं। Silk filament is technically known as, silk filament क्या बोला जाता है इसको, वेब कहा जाता है। Krauser form during reeling ensures both better cohesion और बेटर टेनेसिटी।
नेक्स्ट है the reel speed of multi, multi, multi end reeling machine for bivoltine cocoons is 120 m per minute, ठीक है। The standard pH of the boiling water during reeling is,
standard जो पीएच होता है बॉइलिंग वाटर का वो किसके रीलिंग के दौरान पे 2.6 है। Gummy component of cocoon shell is, gummy component होता है किसका, कोकून सेल का, वो है सेरिसिन। नेक्स्ट है reelable defective cocoons are reeled on charkha, ठीक है। Dupion silk is obtained from double cocoon से ये ऑब्टेन होता है। Cambion type of krauser is present in charkha में प्रेजेंट है। Silk waste percent, percent from cocoon reeling industry is 30। Silk waste जो परसेंट है कहाँ से, कोकून रीलिंग इंडस्ट्री से, वो है 30%। Perimeter of reels in multi, multi end reeling machine, जो पैरामीटर है इसका वो 75 सेंटीमीटर है। S C T S stand for, S mean silk, C means conditioning, T मतलब टेस्टिंग और एच मतलब हाउस। तो silk conditioning testing house stands for S C T H. Pierced cocoon are use to get, pierce cocoon का यूज़ करते हैं किसके लिए, हमको स्पन सिल्क के यूज़ के लिए। नेक्स्ट है the raw silk in the form of skein is packed as bale के रूप में ये पैक्ड किया जाता है। Which of the feature is the most important in quality silk reeling, वो है raw silk dyeing.
नेक्स्ट है Central Silk Technology Research Institute is located at Bangalore में ये लोकेटेड है। नेक्स्ट है the small skein approximately should weigh 70 gram. Ebenus test is done using Seriplane, ठीक है, इसका यूज़ करके हम लोग एबिनेज टेस्ट करते हैं। In in Andhra Pradesh S C T H silk conditioning and testing house is at, ये कहाँ पे है? धर्मावरम में है। Auto sorter is the machine use to measure, auto sorter का यूज़ हम किस में, किसके लिए मेज़र करने, किसके यूज़ के लिए करते हैं? साइज ऑफ मिल्क को मेज़र करने के लिए हम करते हैं। नेक्स्ट है Vania silk grown in Andhra Pradesh is tropical tasar में ये ग्रो किया जाता है। फिर है costliest silk is muga silk. Som and solu are the host plants is of muga silk worm. Production of cocoonase enzyme is absent in, production of cocoonase enzyme जो एब्सेंट होता है वो एरी सिल्क मॉथ में। State producing both Eri and muga silk in larger quantity, इनमें से कौन सा स्टेट है जो कि बहुत ज़्यादा एरी और मूगा सिल्क को प्रोड्यूस करता है दोनों, वो है आसाम, ठीक है। Indian temperature tasar is cross between, जो इंडियन टेम्परेचर है वो टसार किसके क्रॉस के बिटवीन है, वो है Antheraea pernyi cross Antheraea roylei. Next है the multi multivoltine non mulberry silk is silk worm is, multivoltine non mulberry silk worm कौन सा है, वो है Eri. Primary host plant of tropical tasar is, primary host plant कौन है, वो है टर्मिनेलिया स्पीसीज है। Central Tasar Research and Training Institute of C S B is located at, ये रांची झारखंड में लोकेटेड है। In Andhra Pradesh basic seed multiplication and training centre for tasar is located at Rampachodavaram, ठीक है। नेक्स्ट है major Vania silk produce in India is, major जो वानिया सिल्क प्रोड्यूशन होता है इंडिया में वो कौन सा है, areca. Mulberry tea is preferred for regulating, जो मलबरी टी है ना वो प्रेफर की जाती है मोस्टली डायबिटीज़ जो पेशेंट्स होते हैं उनके लिए। मलबरी फ्रूट जो है सबसे ज़्यादा किस में रिच होता है, विटामिन सी इसमें बहुत ज़्यादा होता है। In India Eri pupa is realised as protein rich food in Assam में ये है। नेक्स्ट है internal sutures are made using high quantity quality braided silk, ठीक है। नेक्स्ट है सेरिसिन is extracted by, जो सेरिसिन है उसको एक्सट्रैक्ट कैसे करते हैं, हाई टेम्परेचर और हाई प्रेशर में इसको एक्सट्रैक्ट किया जाता है। Fibroin is used for, fibroin का यूज़ हम लोग किसके लिए करते हैं, health products and wound healing के लिए इसका यूज़ करते हैं। नेक्स्ट है katia kind of silk extracted out of, katia जो है एक काइंड सिल्क का एक टाइप है, एक्सट्रैक्ट किया जाता है रिंग और पेडंकल ऑफ टसार से। Giga silk is produce using mud pot का यूज़ करके हम इसे करते हैं। Spun silk mills milk mills are concentrated in West Bengal और असम में ये कंसंट्रेटेड है। नेक्स्ट है नॉयल यार्न is, जो जो नॉयल यार्न है वो by product of spun silk का बाय प्रोडक्ट है।
नेक्स्ट पार्ट हम बात करेंगे तो सेरिकल्चर टू में हम बात करें तो यहाँ पे क्वेश्चन की बात करें, क्वेश्चन देखें तो क्वेश्चन नंबर वन है use of S S P. S S P stand for single super phosphate. इसमें फॉस्फोरस परसेंट कितना होता है? सिक्सटीन परसेंट होता है। इस एडवांटेजेस, एडवांटेजियस है ओवर जिप्सम, किसके ओवर पे? जिप्सम पे। In farm yard manure preservation के जिप्सम में ये क्या है? यूज़ ऑफ एस एस पी। ये क्यों कर, क्यों यूज़ है? Reducing the loss of nitrogen. ये क्या करता है? नाइट्रोजन के लॉस को कम करता है। द टिलेज, टिलेज क्या हो गया? अब टिलेज, फादर ऑफ टिलेज कौन है? जेथ्रो टुल, ठीक है। अब इन विच प्राइमरी टिलेज, जहाँ पे प्राइमरी टिलेज कंप्लीटली अवॉइड होता है, पूरी तरीके से कोई भी अवॉइड करना चाहिए, और सेकेंडरी टिलेज को रिस्ट्रिक्ट कर देते हैं सोइंग, सीड सोइंग से, तो वो क्या हो जाएगा? जीरो टिलेज कहलाएगा, है ना। Share of agriculture in total G D P, gross domestic product में जो जी डी पी पे इंडिया, इन इंडिया में एग्रीकल्चर का जो शेयर है वो कितना है? एट फिफ्टीन परसेंट है। Soils of Andhra Pradesh are mostly found with the deficiency of which micronutrient. अब माइक्रोन्यूट्रिएंट की बात करें तो अब बोले आंध्र प्रदेश में सबसे ज़्यादा डेफिशिएंसी जो सॉइल में होती है वो किस न्यूट्रिएंट, माइक्रोन्यूट्रिएंट की होती है? वो होती है जिंक की। The highest percentage area under high yielding varieties is in the following crop in India. तो सबसे ज़्यादा परसेंटेज जो एरिया है हाई यील्डिंग का वो है राइस ओराइजा सटाइवा का है। The state which is having more area under semi arid regions, इसमें क्या होता है सेमी एरिड रीजन की बात करें तो सबसे ज़्यादा स्टेट में एरिया जो है वो है महाराष्ट्र का। Which is the quality protein gene maize hybrid और कंपोजिट रिलीज इन इंडिया। तो बात करें कि इनमें से क्वालिटी प्रोटीन जो मेज़ हाइब्रिड है या कंपोजिट जो रिलीज इंडिया में है वो है शक्ति वन। मेज़ क्या हो गया? जिया मेज़, ठीक है। Presently the cropping intensity of Andhra Pradesh is, Andhra Pradesh की जो क्रॉपिंग इंटेंसिटी है वो कितनी है? वन हंड्रेड ट्वेंटी सिक्स परसेंट है। Which of the following intercropping system is most popular in Rayalaseema of Andhra Pradesh की जो रायलसीमा में इंटरक्रॉपिंग सिस्टम अब है वो कौन सा है? वो है ग्राउंडनट प्लस पिजन पी दोनों का है। Major cropping system followed in Godavari command area of Andhra Pradesh. अब यहाँ का था कि रायलसीमा का था, अब बोल रहे हैं कि राइस राइस कहाँ का गोदावरी कमांड आंध्र प्रदेश के हैं, ठीक है, एरिया साइड पर। Total depth of water application for a crop with base of period one hundred ten days is eighty centimetre. What is the duty of water क्या होगा? Eleven hundred eighty eight hectare पर क्यूमिक इसका होगा। Soil moisture contained in effective root zone depth before the crop is irrigated will be less than F C W P, P W P. Infrared balance method is used to measure. जो इंफ्रारेड बैलेंस मेथड का यूज़ हम लोग कब करते हैं, किसके मेजर करने के लिए? ग्रेविमेट्रिक वाटर कंटेंट के मेजर करने के लिए।
The formulae, uh, formula given by Blaney Criddle for estimating the potential evaporation, PET को एवापोरेशन करने के लिए जो इसका, अ, ब्लैनी और क्रिडल ने जो फॉर्मूला दिया वो कौन सा है, ET evaporation transpiration, evapotranspiration is equal to P, ठीक है, इसके बाद zero point four six seven plus eight, ठीक है। The commonly use pan coefficient value जो है वो है ज़ीरो पॉइंट सेवन। नेक्स्ट है, अ, climatological approach, approach for scheduling of irrigation, वो है I W upon C P E approach. Next है gross amount of water applied in a field is ten centimetre. Gross amount जो वाटर का है वो अप्लाई करते हैं टेन सेंटीमीटर का फील्ड में। Application loss and the other losses in the field are three centimetre है। Conveyance, uh, loss in the channel is one centimetre. Irrigation efficiency at field level will be कितनी होगी, वो सेवेंटी परसेंट होगी। The formula Q is equal to zero point zero one three eight into H to the power five upon two is used for measuring discharge of water through V notch के द्वारा। नेक्स्ट है if irrigation water is available for two irrigation, यदि इरिगेशन वाटर जो है दो इरिगेशन के लिए अवेलेबल है, it should be applied to wheat crop. यदि इसे हमें किस में अप्लाई करना है, वीट क्रॉप में, कब करना पड़ेगा हमें, C R I stage, crown root initiation stage and late jointing stage में हमें करना होगा। नेक्स्ट है most critical stage for soil moisture in cotton crop is, तो नेक्स्ट है मोस्ट क्रिटिकल स्टेज जो होती है सॉइल मॉइस्चर किस पे, कॉटन क्रॉप में, गोसिपियम हर्बेशियम, ठीक है, तो इसमें कौन सी होती है, वो होती है स्क्वायरिंग टू पीक फ्लावरिंग की स्टेज होती है। The drainage और coefficient helps to determine वो है drain size. Which of the following weeds cause asphyxia in animals due to high nitrate levels in dry lands, वो है चीनियोपोडियम एल्बम। नेक्स्ट है the herbicide use for chemical ploughing is, इनमें हर्बिसाइड जिसका यूज़ हम लोग केमिकल प्लाउइंग के लिए करते हैं वो है पैराक्वाट। नेक्स्ट है which nozzle is usually recommended for herbicide application to crop, इनमें से कौन सा नोजल जो है वो, अ, यूजुअली रिकमेंडेड किया जाता है हर्बिसाइड एप्लीकेशन के लिए क्रॉप में, वो है फ्लैट फैन। नेक्स्ट है the botanically, botanical agent for suppressing the growth of parthenium weed is, वो है Acacia sericea, sericea. The wheat seeds, uh, that have similar shape and size as that of crop seeds are called. देखिए जैसे कि वीट जो होते हैं, वीट के जो सीड हैं वो सिमिलर होंगे शेप और साइज में क्रॉप्स के सीड से, तो वो क्या कह देंगे हम लोग, सैटेलाइट्स वीट कह देंगे, सेम एज क्रॉप सीड से ना। The formulation of the, uh, uh, commonly use herbicide atrazine is, जो इनमें से फॉर्मुलेशन होता है किसका, हर्बिसाइड एट्राजीन का जो यूज़ होता है वो है डब्ल्यू पी बिटेबल पाउडर के फॉर्म में। Crop associated weed in lucerne crop, lucerne crop में जो क्रॉप एसोसिएटेड वीड है वो है, अ, सिकोरियम इंटाइबस। नेक्स्ट है, अ, weed of wild community origin escaping sometimes to crop plants is called as facultative weed. मतलब कि जो वीड होते हैं वो वाइल्ड, अ, जंगली कम्युनिटी के ओरिजिन से बिलोंग करते हैं, तो उनको हम बोलते हैं कभी-कभी फैकल्टेटिव वीड्स भी बोल देते हैं।
Pistia statius is a floating aquatic weed है, ठीक है। फ्लटिंग एक्वाटिक, फ्लटिंग मतलब तैरने वाला जो होता है एक्वाटिक वीड वो है। पिस्टिया आ गया है। Foliage active translocative herbicide generally move through symplast. Next है plants non heritable morphological adaptation to environmental stress is known as. जो प्लांट जो नॉन हेरिटेबल मॉर्फोलॉजिकल एडाप्टेशन होते हैं एनवायरमेंटल स्ट्रेस के, उसे हम क्या बोल देंगे, ecophene. The crop which is used as an indicator plant for bioassay of atrazine is, वो है कौन सा है, सोयाबीन ग्लाइसिन मैक्स, ठीक है, indicator plant. Suicidal mechanism in striga seeds is induced due to which hormone? तो सुसाइडल मैकेनिज्म, ठीक है, स्ट्राइगा सीड्स में इंड्यूस करते हैं किसका है वो, ethylene. Sesquioxide are mainly found in which group of soil in Andhra Pradesh? Andhra Pradesh में जो सेस्क्वाक्साइड मेनली फाउंड होता है वो किस ग्रुप की सॉइल में होता है, वो है लेटेराइट और लेटेराइटिक सॉइल में। In acid soil phosphorus fixation found with iron phosphorus element, ठीक है, एसिड सॉइल फास्फोरस फिक्सेशन जो है। फिर है pH of acid sulphate soil is, जो पीएच है किसका, एसिड सल्फेट सॉइल का, वो है लेस देन फोर जीरो, ठीक है। तो आपको पता है जो पीएच का रेंज होता है वो कितना होता है, जीरो से फोर्टीन के बीच में। सेवन जो होता है न्यूट्रल होता है, सेवन से कम एसिड होता है, सेवन से ज़्यादा अल्कलाइन। लेकिन इसमें एसिड सल्फेट सॉइल की बात करें तो वो किससे हो जाएगा, फोर जीरो से फोर से कम होगा। Which is salt tolerant crop जो होगी बार्ले, होडियम बल्कि जो है बार्ले, ये क्या हो जाएगा, साल्ट टॉलरेंट क्रॉप है। If the soil is having five point zero P H है उनके, what is the its hydroxyl ion concentration कितना होगा उसका, नाइन होगा। ओके, नेक्स्ट जो हमारा है which of the following is the facultative anaerobic bacterium, इनमें कौन सा है, वो है Acetobacter. Phloem consist of four cell types इसमें होते हैं फ्लोएम में। Cell theory is put forth by किसके द्वारा दी गई थी वो, स्केवॉन और सेल्डम के द्वारा। टोनोप्लास्ट इनक्लोजेस वैक्यूल्स, ठीक है। नेक्स्ट है peak absorption of chlorophyll B, इसमें पीक एब्जॉर्प्शन क्या है, 453 and 642 nanometre. Peak absorption of chlorophyll, अब देखो एब्जॉर्प्शन ऑफ क्लोरोफिल बी का पूछा था, आप क्लोरोफिल ए का पूछा, 430 and 662 nanometre. Non invasive method of measuring chlorophyll content S P A D meter. Next है discovery of two light harvesting complex in plants enabled by, जो डिस्कवरी है टू लाइट हार्वेस्टिंग कॉम्प्लेक्स का वो प्लांट्स में एनेबल्ड किया गया था red drop and Emerson enhancement effect के द्वारा। Plastocyanin is a protein containing में क्या होता है, वो होता है कॉपर। केल्विन साइकिल और C three cycle is also called as, Calvin cycle और सी थ्री साइकिल को हम लोग रिडक्टिव पेंटो, पेंटोज फॉस्फेट पाथवे भी बोलते हैं। नेक्स्ट है एंजाइम रोबिस्को हैज़, इसके क्या होते हैं, carboxylase activity and oxygenase activity दोनों होते हैं। Rubisco has greater affinity for किसके लिए होती है, कार्बन डाइऑक्साइड के लिए होती है। फोटो रेस्पिरेटरी सबस्ट्रेट्स आर क्या है, आर यू बी पी और ऑक्सीजन है।
ATP generate, generated during glycolysis is by substrate level photophosphorylation. Phosphorylation. A molecule of pyruvate entering TCA cycle yields 3 carbon dioxide plus 4 NADH plus 1 ATP plus 1 FADH2.
Next है N C E D is one of the enzyme involve in. N C E D जो है उनमें से कौन सा एंजाइम इन्वॉल्व होता है? Abscisic acid biosynthesis. Avena curvature bioassay is to be quantify auxin. Avena curvature जो है बायोएसे क्वांटिफाई किया गया ऑक्सिन। नेक्स्ट है hormone which induces alpha amylase and facilitates germination. इनमें से जो हार्मोन जो कि क्या करता है अल्फा अमाइलेज को इंड्यूस कर देता है और फैसिलिटेट्स करता है जर्मिनेशन को, वो है gibberellic acid G A. Stomatal closure is indicated by induced by. Stomatal closure होते हैं वो किसके द्वारा इंड्यूस होते हैं? वो है एब्सिसिक एसिड के द्वारा। Plant growth regulator involve in host pathogen in interaction J A. ठीक है, स्टेरॉइड हार्मोन कौन सा है? ब्रेसिनोलोइडी जो है वो स्टेरॉइड हार्मोन है। Dry heat is use to sterilize glassware at the temperature of. जो ड्राई हीट का यूज़ करते हैं स्टरलाइज करने के लिए किसको? ग्लासवेयर जो होते हैं, इंस्ट्रूमेंट ग्लासवेयर होते हैं लैब लेबोरेटरी के, उसको किस टेम्परेचर पे हम लोग करते हैं? वो है 170 डिग्री सेल्सियस पे। Temperature and pressure maintained in autoclave में कितना करते हैं? वो है 121 degree Celsius and 15 L B. High efficiency particulate air filter are present in L A F, laminar air flow. ठीक है, नेक्स्ट है in fill in the blank. ZIP is the most active cytokinin है। Thomas et al reported reported production of triploid plants through endosperm culture in mulberry. Globular and torpedo stages of embryo shows increased content of glutamine or arginine. Gelrite consists of a polysaccharide produced by the bacterium वो है Pseudomonas elodea. Bacterial promoters have two major recognition sites 10 and 35 reg-, uh, rine, of which 35 has got following, uh, consensus sequence वो है T T G A C A. In transcription of, uh, the DNA strands used by RNA polymerase is called antisense बोला जाता है। Operon refers to, operons किस पर refers करता है? Clusters of genes that share the same promoter. In eukaryotes, the important RNA polymerase which transcribes the gene that encodes protein RNA polymerase 2. Shine-Dalgarno sequence is present in poly, uh, prokaryotic mRNA. The major basis of sphyglo,
Sphingolipids in higher plants वो है photosphingosine. Examples of और निगेटिवली चार्ज अमीनो एसिड के जो एग्जाम्पल्स है वो कौन सा है? ग्लूटामिक एसिड है। The non amino acid portion of a conjugative conjugated proteins is called prosthetic group. Pyruvate dehydrogenase is use in converting, जो पायरुवेट डिहाइड्रोजिनेज है वो उसका यूज़ किसके लिए कन्वर्टिंग करने के लिए करते हैं? Pyruvate to acetyl coenzyme. Next है the squalene triterpenes in important precursor in the biosynthesis of cholesterol. Haworth ring structure of glucose in chemically वो है hemiacetal. In raw sewage estimated level of fecal coliforms as indicator organism will be 10 to the power 6 to 10 to the power 7 CFU per 100 milliliter. 83 question है, there is a strong evidence for the contamination of human origin when the fecal uh, coliform पर fecal streptococci तो रेशियो जो होगा इज ग्रेटर देन 4 होगा। In India as per the Central Pollution Board Central Control Board standards, drinking water source after conventional treatment and disinfection will be placed in ठीक है C class of water and biochemical oxygen demand 5 days 20 degree Celsius will be 3 milligram per litre और लेस। ठीक है, ये बोला गया है इधर पे। The maximum permissible sound pressure level for new diesel generator sets with the rated capacity up to 1000 uh, kVA manufactured on or after the 1st January 2005 shall be 75 decibel ठीक है dB at 1 meter from the enclosure surface. For ozone, the WHO guidelines uh, has prescribed the limits as 100 microgram per meter cube 8 hours mean. During the sewage treatment with high rate activated sludge, some 60 to 70% of the influent BOD will be removed with the hydraulic retention time of uh, approximately 2 hours, ठीक है 60 to 70%. Next है Indian experimental remote sensing satellite Bhaskar 1 and 2 carried a 2 band TV camera system. Next है delineation of the location, ठीक है, and spatial extent of surface water is carried out through the sensor operating the NIR. क्या हो जाएगा इस पे 0.75 to 1.0 micrometer. Following sensors for detection, identification and measurement of areal extent of water pollution through waste effluent uh, are being used, CIR or TIR. The mapping of canal network, surface water bodies, flood areas, etc., which play an important role in the assessment of recharge parameters, can be done by the IRS FCC data at 1 ratio five, uh, 50,000 and PAN data जो है 1 ratio 1, uh, 12,500.
For discrimination of coniferous and deciduous vegetation, which spectral range 0.45 to 0.52 microns is being used in remote sensing satellite. Next है in Tirupati sewage treatment plant located at Tukivakam is having a STP installed capacity जो है वो 50 MLD होगी। Under the original Montreal Protocol Agreement 1987, developed countries were required to begin phasing, phasing out CFCs in 1993 and achieve a 20% reduction related to 1986 consumption level जो है by 1994. Indian diesel has a sulphur content of, Indian diesel में जो सल्फर कंटेंट है वो 0.5% है by weight as compare to diesel use countries like Sweden and which sulphur content जो है 0.01% वेट के द्वारा है। Global warming potential of perfluoromethane CF4 from the production of aluminium is 6500 है। Out of total incoming solar radiation gross production जो इतना इतना net production plus respiration by autotrophs is 180 gram calorie per centimetre square per year. Of the total energy incorporated at the herbivores level 15 gram calorie per centimetre square per year, 4.45 gram calorie per centimetre square per year is used to metabolic reaction. The 10% law of transfer of energy from one trophic level to the next can be attributed to, देखो 10% जो लॉ ट्रांसफर जो एनर्जी होता है एक ट्रॉफिक लेवल से दूसरे ट्रॉफिक लेवल में जाने के लिए, तो इनमें रेमंड लिंडमैन ने एट्रीब्यूट है, ठीक है, कह सकते हो। On a clear day radiant energy reaching earth surface is about 45% visible and 55 infrared. तो कि क्लियर डे में जो रेडिएंट एनर्जी होती है वो अर्थ सरफेस के कितना 45% पहुंचती है और विजिबल होती है 45 इंफ्रारेड में। The southern limit of Arctic tundra follows the northern edge of the uh, coniferous forest belt in North America. This line
lies above latitude 60 degree north, while in uh, Eurasia most of it occurs north of 70 degree north. Next है which where an area of sea separates two plates, sediments settle on the sea floor in depressions called geosynclines बोल सकते हैं। Most common caves caves formed by dissolution of limestone और डोलामाइट आर नोन एज। बहुत सारे जो केव्स हैं वो फॉर्म फॉर्म्ड हुए किसके द्वारा? डिसोल्यूशन ऑफ लाइम लाइमस्टोन के और डोलामाइट के, उसे हम किस नाम से जानते हैं? सॉल्यूशन केव्स के नाम से जानते हैं। The place where summer day are 24 hours long and summer temperature rarely get above 10 degree Celsius, the place falls uh, tundra biome.
ठीक है। नेक्स्ट है, savanna. Savanna are hot tropical areas with temperatures averaging from 24 to 29 degree Celsius and annual rainfall 51 to 127 centimetre. Next है potato crop needs 500 to 700 millimetre of water per total growing period. The main type of hemocytes ना that are responsible for encapsulation encapsulation of foreign bodies in silkworm. तो जो मेन टाइप है हीमोसाइट्स का, ठीक है, जो रिस्पॉन्सिबल करते हैं किसका एनकैप्सुलेशन को फॉरेन बॉडीज में सिल्कवॉर्म में, वो है प्लाज्मो प्लाज्माटोसाइट्स, ठीक है। Silkworm release solely on innate immunity. Next है the rate of which hormone secretion determines whether the kidney excretes dilute or concentrated urine, वो है both antidiuretic hormone and vasopressin. Which of the following is are correct, इनमें से कौन सा करेक्ट है? तो जो uric acid serves as an antioxidant in primates and जो एंड प्रोडक्ट होता है purine metabolism is uric acid. The synthesis of urea occurs in liver में ये सिंथेसिस होता है यूरिया का। नेक्स्ट है which of the following is correct regarding electrocardiogram. The P wave is caused by spread of depolarization through the atria. Next the rate limiting factor in causing blood coagulation, जो इनमें से रेट लिमिटिंग फैक्टर है जो कि क्या करता है ब्लड कोगुलेशन को कारण होता है, वो formation of prothrombin activator. In sickle cell anaemia, sickle cell हंसिए की जो सेल एनीमिया जो होती है, amino acid valine is substituted for glutamic acid को सब्सटीट्यूट करता है। Which are correct about G protein के बारे में? It acts as a second messenger के रूप में काम करता है। It consist of three components, alpha, beta और गामा इसमें रहते हैं। When the greater amount of light energy striking the rod, जब ग्रेटर uh, अमाउंट जो लाइट एनर्जी है वो स्ट्रिकिंग करती है रॉड को, वो है greater the electronegativity and high degree of hyper polarization. Important enzyme involve in carbohydrate digestion of Bombyx mori वो है amylase. The most abundant of the absorbed monosaccharide वो कौन सा है? मोस्ट अबंडेंट जो एब्जॉर्ब्ड मोनोसैकेराइड है वो है glucose, C six H twelve O six. The most abundant transport protein in haemolymph of Bombyx mori वो कौन सा है? बहुत ज़्यादा ट्रांसपोर्ट प्रोटीन है हीमोलिम्फ, वो है लाइपोप्रोटीन, लिपिड प्लस प्रोटीन से जो मिलके बना होता है। Silk gland of Bombyx mori जो सिल्क ग्लैंड है वो है exocrine gland. The pheromone secreted by female silkworm moth to attract mates. तो इनमें से जो सिल्क वॉर्म की फीमेल से जो फेरोमोन सिक्रेट होता है जो कि क्या करता है मेट्स के लिए अट्रैक्ट करता है सिल्क वॉर्म मोथ, वो है बॉम्बिकोल।
The parathyroid gland contain a single basic type of secretory cell, वो है chief cell. The sex of the silkworm Bombyx mori is strongly controlled by the presence of the, किसके प्रेजेंस इसको कंट्रोल करते हैं? डब्ल्यू क्रोमोसोम के द्वारा। A sperm, sperm, uh, storage organ in female Bombyx mori में जो है सेमिनल रिसेप्टिकल है। The fusion of male and female pronuclei का जो फ्यूजन है वो क्या होगा? सिंकैरियन और जाइगोट न्यूक्लियस। नेक्स्ट है the cat, uh, catecholamines are synthesized from tyrosine. The multiple changes that activate the sperm for the final process of fertilization in female genetic, genital tract is called capacitation. The key regulator of the metaphase to anaphase transition is cyclosome APC upon C. Reformation of the nuclear envelope, uh, event वो है टीलोफेज। नेक्स्ट है F actin is a component of the cellular cytoskeleton that provides a structural component for cell movement. Next है on the summit और summit of Mt Everest, ठीक है, where the barometric pressure is about 250, uh, mmHg, the partial pressure of oxygen in mmHg is about 50. Which of the following has the greatest effect on the ability of blood to transport oxygen के लिए amount of hemoglobin in the blood? Next है full development and function of the semi, uh, seminiferous tubules require वो है androgens and FSH. Maximum absorption of short chain fatty acids produced by bacteria occurs in the colon. Which of the following are incorrectly paired? इनमें से जो incorrectly paired है, हैसल सल्कस जो है वो स्मॉल से incorrectly paired है। नोसिसेप्टर्स वो है are absent in visceral organs में absent होते हैं। Increase neural activity before a sick skilled voluntary movement is F I only first seen in the cortical associations areas में हमें देखने को मिलते हैं। Glyco, glucose reabsorption occurs in the proximal tubule. Renin is secreted by, renin किसके द्वारा secreted होता है? Granular cells in the juxtaglomerular apparatus. ठीक है। Which of the following is the principal buffer in interstitial fluid? तो वो है carbonic acid. The second heart sound is caused by closure of the aortic and pulmonary valves. Which of the following is responsible for the movement of oxygen from the alveoli into the blood in the pulmonary capillaries? वो है पैसिव डिफ्यूजन जो है वो रिस्पॉन्सिबल होते हैं कि ऑक्सीजन के मूवमेंट के लिए। ठीक है।
Programmed cell death is refers as apoptosis कहा जाता है। फिर है lymphocytes are broadly divided into B cell, T cell और नेचुरल किलर सेल। यहाँ पे हमारे जो क्वेश्चन हैं sericulture Officer एग्जाम के वो कंप्लीट होते हैं। आई होप सो आपको कोई डाउट नहीं होगा और आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं और जुड़े रहें हमारे साथ हमारे Android application agriculture and GK पे और हमारे YouTube channel agriculture and GK पे। Thank you.